गुड मॉर्निंग बच्चों, Sunrise Education Academy Samdari में आपका स्वागत है। आज हम बच्चों पढ़ने जा रहे हैं द्वितीय पाठ, बिलस्य वाणी न कदापि में श्रुता। बिल की वाणी मैंने कभी नहीं सुनी। पहले पाठ परिचय पढ़ेंगे। प्रस्तुत पाठ संस्कृत के प्रसिद्ध कथा ग्रंथ पंचतंत्रम के तृतीय तंत्र काकुकोलिकियम से संकलित है। पंचतंत्र के मूल लेखक जो हैं वे विष्णु शर्मा हैं। इसमें पांच खंड हैं जिन्हें तंत्र कहा जाता है। इनमें गद्य पद्य रूप से कथाएं दी गई हैं जिनके पात्र मुख्यतः पशु पक्षी हैं। तो ये कहानी है। कस्मिन् चित्रवने खरन खर नाम सिंह प्रतिवसति इसमें। किसी वन में एक खर, खरन खर नाम का जो है शेर रहता था। स कदाचित इतस्त परिभ्रमण भुभाष भुक्षार्थ न किंचिदपि आहारं प्राप्तवान। वह इधर उधर घूम रहा था भूखा, लेकिन उसे भोजन प्राप्त नहीं हुआ। तत् सूर्यास्त समय एकां महतीं गुहां दृष्ट्वा स अचिन्तयत् नूनम् एतस्यां गुहां रात्रौ कोऽपि जीव आगच्छति। फिर उसने सूर्यास्त, जब सूर्यास्त हुआ तो उसने एक बहुत ही बड़ी गुफा देखी और उस गुफा को देखकर वह सोचने लगा कि रात में यहाँ पर कोई ना कोई जीव अवश्य आता होगा। अतः अत्रैव निगूढ़ो भूत्वा तिष्ठामि इति। अतः यहाँ पर मैं छुपकर बैठ जाता हूँ। एतस्मिन् अंतरे गुहा स्वामी दधिपुच्छ नामकः शृगालः समागच्छत्। और इसी अंतराल में जो उस गुफा का जो स्वामी था दधिपुच्छ, दधिपुच्छ उस सियार का नाम था, गुफा का स्वामी था दधिपुच्छ जो कि एक सियार था, वो भी वहाँ आ जाता है। स च यावत् पश्यति तावत् सिंह पद पद्धति गुहां प्रविष्टा दृश्यन्ते न च बहिरागता। उसने देखा कि शेर जो है, शेर के जो पद चिन्ह है वह गुफा के अंदर जाते हुए तो मिले उसे देखने, लेकिन आते समय उसने जो है शेर के पद चिन्हों को नहीं देखा। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो शेर है वो गुफा के अंदर ही है। श्रृंगालः अचिंत्यत अहो विनष्टो अस्मिन्। सियार ने सोचा कि अब तो मेरा जो विनाश है वह निश्चित है। नूनम अस्मिन् बिले सिंह अस्तिते तर्कयामि। अब मैं निश्चित रूप से जो है इस जो शेर को है किस तरह से इस गुफा से निकालूं, इसका मैं उपाय सोचता हूँ। तद किम करवाणी, तो अब क्या करना चाहिए। एवं विचित्य, वह सोचने लगा।
उसने सोचा, दूर स्थ रवम क्रतुम आरंभः भो बिल भो बिल किम न स्मरसिति। उसने सोचा कि मैं दूर से ही जो है इस गुफा के बाहर हूँ और मैं दूर से ही जो है हे बिल हे बिल का स्मरण करने लगूँ। यन्मना तवाशय समय कृतो अस्ति यत् यदा अहं बाहरतः प्रत्यागमिष्यामि तदा त्वां माम आकार्यशीष। और इस तरह से जो उसने जो बिल का गुफा से बाहर जो है उसने बोलना शुरू किया सियार ने, और उसी समय उसी समय जो है उसने कहा कि जो भी इस गुफा के अंदर है वो बाहर आ जाए। यदि त्वं माम न आहारयसि तर्हि अहं बिलस्य यस्मना यस्यामि इति। यदि तुम बाहर नहीं आओगे तो मतलब कहने का मतलब है कुछ भी हो सकता है। तो जो उस गुफा में जो था वो कौन था? शेर था। अथ एते श्रुत्वा सिंह अचिंत्यत। तो इस तरह से जो है सियार की जो सियार ने जो आह्वान किया था वो सुनकर जो शेर है वो चिंतित हो गया। न्यूनमेषां गुहां स्वामी सदा आह्वानं करोति। तो शेर ने क्या सोचा कि निश्चित रूप से जो ये गुफा है ये अपने स्वामी का क्या करती है? आह्वान करती है, यानी अपने स्वामी को बुलाती है। परंतु मद भयात न किंचित वदति, लेकिन मेरे भय से ये नहीं बोल रही है। अथवा सादित्वदम उच्यते, अथवा कहा गया है भय सर्यत्र स्तमनसः हस्तपादिका क्रिया प्रवर्तन्ते न वाणी च वे वे पंथु चाकिको भवेत। कि भय से भय से जो है मनुष्य के जो हाथ पैरों की जो हाथ पैर जो होते हैं वो क्रिया करना बंद कर देते हैं और जो वाणी होती है उसमें भी कंपन होने लगता है। ये श्लोक है। तद अहम अस्य आवाहम करोमि। तो उसने कहा कि अब मैं इस क्या करता हूँ, इसका आवाम करता हूँ। एवं स विले प्रविश्य में भोज्यम भविष्यति। और फिर इस प्रकार से कोई भी जीव है जो इसमें प्रवेश कर जाएगा और मुझे क्या मिल जाएगा, भोजन मिल जाएगा। इत्थं विचार्य सिंह सहसा शृगालस्य आह्वानं करोत्। और ऐसे ही विचार या ऐसा ही सोचते हुए शेर ने अचानक जो है आह्वान किया, सियार को मतलब बुलाया।
सिंहस्य उच्च गर्जना प्रतिध्वनिनाम स गुहाम उच्चैः शृगालम आहायात। शेर जैसे ही शेर ने उच्च गर्जना की, प्रतिध्वनि की तो गुहा से मतलब कि गुहा से, गुफा से जो है ज़ोर की आवाज़ निकली। अनेन अन्य अपि पशवा भयभीता अभवन। और इससे जो अन्य जो जंगल के जो भी पशु थे, वे भी भयभीत हो गए। शृगालो अपि तद दूरम पलायमान इमं पठत। और इस तरह से जो सियार था वह भी दूर जाकर खड़ा हो गया या भाग गया। और इस तरह से उनने, उसने कहना शुरू किया, अनागतम य कुरुते स शोभते स शोच्यते यो न करोत्य अनागतम वने अत्र समस्थितस्य समागता जरा बिलस्य वाणी न कदापि मैं श्रुता। मतलब इसका अर्थ ये होता है कि आने वाले दुख का जो जो भी आ, जो भी दुख हमारे जीवन में आते हैं उसका निराकरण हमें स्वयं ही कर लेना चाहिए। तो सियार ने जो है शेर से बचने के लिए स्वयं ही उसका समाधान निकाल लिया और उसने कहा कि वन में रहते हुए मैं बूढ़ा हो गया, लेकिन मैंने कभी भी जो है बिल की या गुफा की आवाज़ नहीं सुनी। तो ये जो है आपका लेसन वो पूरा हो गया है। अब इसका हिंदी अनुवाद मैं आपको भेजूँगी, जो आपको करना है, हिंदी अनुवाद करना है, शब्दार्थ जो भी होमवर्क है वो मैं आपको भेज रही हूँ, उसे आप करना। और होमवर्क करते समय आप अपना नाम अवश्य लिखें और नाम नाम लिखें, मीडियम भी लिखें और इस प्रकार से आप अपना होमवर्क जो है ग्रुप में भेजें। तीन चार दिन में करके भी आप अपना होमवर्क भेज सकते हो। ठीक है बच्चों, ओके।